आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। आप सभी को विजयादशमी की हार्दिक शुभकामनाएँ। पहले मुख्य समाचार। विजयादशमी के दिन भारत को फ्रांस से पहला राफेल लड़ाकू विमान मिला। भारतीय वायुसेना ने आज अपना स्थापना दिवस मनाया। गाजियाबाद के हिंडन एयरबेस पर विमानों ने दिखाए करतब। बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक विजयादशमी का पर्व प्रदेश में हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। कई स्थानों पर होगा रावण के पुतलों का दहन। और भारत की मैरीकॉम विश्व महिला मुक्केबाजी प्रतियोगिता के क्वार्टर फाइनल में पहुँची। अब समाचार विस्तार से। भारत को फ्रांस से पहला राफेल लड़ाकू विमान मिल गया है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने अब से कुछ देर पहले फ्रांस के मेरिनेक में एक समारोह में इसे प्राप्त किया। इस अवसर पर श्री सिंह ने कहा कि यह समारोह भारतीय वायुसेना के लिए एक ऐतिहासिक अवसर है। उन्होंने कहा कि यह भारत और फ्रांस के बीच महत्वपूर्ण रणनीतिक भागीदारी का प्रतीक है। ये समारोह ऐसे समय हुआ है जब भारतीय वायुसेना अपना स्थापना दिवस मना रही है और देश में आज विजयादशमी का त्यौहार भी मनाया जा रहा है। श्री सिंह ने इस अवसर पर शस्त्र पूजा भी की। इसके बाद रक्षा मंत्री लड़ाकू विमान में उड़ान भी भरेंगे। इससे पहले रक्षा मंत्री ने फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों से मुलाकात कर भारत फ्रांस रक्षा और रणनीतिक संबंधों पर चर्चा की। विदेश मंत्रालय द्वारा जारी विज्ञप्ति में कहा गया है कि रक्षा मंत्री की फ्रांस के राष्ट्रपति से मुलाकात बहुत सार्थक और सौहार्दपूर्ण रही। इन नेताओं ने दोनों देशों के संबंधों को और मजबूत करने की प्रतिबद्धता व्यक्त की। भारतीय वायुसेना ने आज अपनी स्थापना के सत्तासीवें वर्षगांठ के मौके पर गाजियाबाद स्थित हिंडन वायुसेना केन्द्र पर भव्य परेड और फ्लाईपास्ट का आयोजन किया। समारोह को संबोधित करते हुए वायुसेना अध्यक्ष air chief marshal Rakesh Kumar Singh Bhadauria ने देश को आश्वस्त किया कि वायुसेना देश की सुरक्षा और अखंडता को लेकर हमेशा चौकस है। इस मौके पर विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान ने मिग बाइसन विमान में उड़ान भरी। बालाकोट सैन्य कार्यवाही के अन्य नायकों ने भी युद्धक विमानों में उड़ान भरी। केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने लोगों से शिक्षण संस्थानों, कारखानों और व्यावसायिक परिसरों में पौधे लगाने का अनुरोध करते हुए कहा है कि पर्यावरण के लिए ये एक बड़ा योगदान होगा। आज जयपुर स्थित मालवीय राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान के परिसर में पौधा लगाने के बाद उन्होंने कहा कि ये ऑक्सीजन बैंक का निर्माण करने के समान है। राज्यपाल लालजी टंडन ने मध्यप्रदेश नगर पालिका विधि संशोधन अध्यादेश 2019 का अनुमोदन कर दिया है।
राज्यपाल श्री टंडन ने मुख्यमंत्री कमलनाथ के साथ हुई चर्चा के बाद अध्यादेश के संबंध में दिए गए विवरण से संतुष्ट होकर अध्यादेश अनुमोदित करने का निर्णय लिया। राज्यपाल श्री टंडन ने स्पष्ट किया है कि स्वस्थ लोकतांत्रिक परंपराओं के निर्वहन और संवैधानिक मर्यादाओं के संरक्षण के लिए यह आवश्यक है कि संबंधित विषय पर विचारों को व्यक्त करने में संवैधानिक मर्यादाओं का पालन किया जाए।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR NEWS Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर या AIR न्यूज़ ऐप पर भी ये समाचार सुन सकते हैं।
और अब बात विजयादशमी की। असत्य पर सत्य की जीत का प्रतीक विजयादशमी पर्व आज पूरे देश में पारंपरिक हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। प्रदेश में भी ये पर्व परंपरागत तरीके से मनाया जा रहा है। इस अवसर पर राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने देशवासियों को बधाई दी है। राज्यपाल लालजी टंडन और मुख्यमंत्री कमलनाथ ने भी प्रदेशवासियों को विजयादशमी पर्व की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएँ दी हैं। विजयादशमी पर्व के साथ ही नवरात्रि और दुर्गा पूजा पर्व का भी आज समापन हो जाएगा। राजधानी भोपाल में विजयादशमी पर शहर के छोला स्थित राम मंदिर में विशेष पूजा अर्चना की गई। मंदिर के बाहर विशाल भंडारा आयोजित किया गया। उसके बाद नगर के विभिन्न क्षेत्रों में भगवान राम की विजय यात्रा के रूप में झांकियाँ और चल समारोह निकाले गए। इस मौके पर पुलिस विभाग सहित अन्य लोगों ने शस्त्रों और वाहनों को साफ सुथरा कर उनकी पूजा की। मुख्यमंत्री कमलनाथ ने भी आज अपने निवास पर परंपरानुसार शस्त्रों और वाहन की पूजा की। राजधानी में विभिन्न क्षेत्रों में रावण दहन के लिए आकर्षक पुतले खड़े किए गए हैं। बारिश के मौसम को देखते हुए कारीगरों ने इस बार वाटर प्रूफ रावण के पुतले तैयार किए हैं। संत हिरदाराम नगर, कोलार, भेल, बाग मुगलिया सहित कई स्थानों पर रावण दहन के बड़े आयोजन किए जा रहे हैं। राजधानी में दुर्गा प्रतिमा विसर्जन और रावण दहन के मद्देनजर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। प्रदेश में इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर में भी रावण और मेघनाथ के दहन के कार्यक्रम में रंगारंग आतिशबाजी होगी। विजयादशमी पर्व मनाने वाली समितियों ने कई स्थानों पर सौ फीट से भी ऊंचे रावण के पुतले बनाए हैं। आगरमालवा जिले में दशहरे का पर्व उत्साह के साथ मनाया जा रहा है। खंडवा में कुछ स्थानों पर बारिश को देखते हुए फाइबर के रावण के पुतले बनाए गए हैं। उमरिया, श्योपुर, शाजापुर, विदिशा, धार, खरगोन, सतना, मुरैना, शिवपुरी सहित अन्य जिलों में भी दशहरे पर्व के हर्षोल्लास के साथ मनाए जाने और कई स्थानों पर रावण और मेघनाथ के पुतलों के दहन के कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं।
प्रदेश में पिछले चौबीस घंटों में हुई दो अलग अलग दुर्घटनाओं में दस लोगों की मृत्यु हो गई। देवास जिले के सोनकच्छ के ग्राम खजूरिया कनका में एक दुर्घटना हुई, जिसमें एक तलैया में नहाने गए पांच बच्चों की डूबने से मौत हो गई। हमारे संवाददाता ने बताया है कि आज दोपहर गांव के सात बच्चे नहाने के लिए पास ही बने छोटे तालाब पर गए थे। नहाने के दौरान गहरे पानी में चले जाने से पांचों बच्चों की मौत हो गई। मृतकों में दो बच्चे सगे भाई थे। ये सभी बच्चे पंद्रह साल से कम उम्र के थे। घटना की खबर मिलते ही जिला कलेक्टर और पुलिस की टीम मौके पर पहुंच गई थी। मुख्यमंत्री कमलनाथ ने इस हादसे पर दुख जताते हुए घटना की जांच के आदेश दिए हैं। इसके अलावा मृतक बच्चों के परिजनों को चार चार लाख रुपए की आर्थिक सहायता देने के निर्देश भी दिए गए हैं। उधर रीवा जिले के शाहपुर में ट्रक की टक्कर से जीप में सवार पांच लोगों की मौत हो गई। पुलिस सूत्रों के अनुसार कल देर रात रीवा मिर्जापुर मार्ग पर खटकरी के समीप यह हादसा हुआ। जीप में सवार सभी लोग देवरा गांव के निवासी बताए जा रहे हैं, जो एक धार्मिक कार्यक्रम में शामिल होकर वापस अपने घर लौट रहे थे। रूस के उलान-उदे में विश्व महिला मुक्केबाजी प्रतियोगिता में छह बार की विश्व चैंपियन भारत की मैरीकॉम ने क्वार्टर फाइनल में प्रवेश कर लिया है। उन्होंने आज थाईलैंड की जुटामस जिटपोंग को आसानी से पांच शून्य से हरा दिया। आज ही पचहत्तर किलोग्राम वर्ग के प्री क्वार्टर फाइनल में भारत की स्वीटी बूरा वेल्स की लॉरेन प्राइस के साथ खेल रही हैं। भारत की मंजू रानी अड़तालीस किलोग्राम वर्ग के क्वार्टर फाइनल में पहुंच गई हैं। गुरुवार को उनका मुकाबला दक्षिण कोरिया की किम ह्यांग मी से होगा। अब बात मौसम की। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों के दौरान प्रदेश के कई क्षेत्रों में गरज चमक के साथ बारिश होने की संभावना व्यक्त की है। प्रदेश में मौसम की स्थिति लगभग तीन चार दिन और ऐसी ही रहने की संभावना भी जताई गई है। अरब सागर से आ रही नमी के कारण प्रदेश के कुछ स्थानों पर कल हल्की से तेज बारिश हुई। राजधानी भोपाल और उसके आसपास के क्षेत्रों में कल दोपहर बाद बारिश की तेज बौछारें पड़ी। इससे राजधानी में सात मिलीमीटर और उपनगर बैरागढ़ में एक दशमलव आठ मिलीमीटर वर्षा दर्ज की गई। अब कुछ समाचार संक्षेप में। सेना में भर्ती के लिए भोपाल के लाल परेड मैदान में 16 नवंबर तक भर्ती रैली का आयोजन किया जाएगा। इसमें शामिल होने के लिए आवेदन की अंतिम तारीख 22 अक्टूबर है। प्रदेश में स्वच्छ भारत मिशन के तहत ठोस अपशिष्ट प्रबंधन के लिए दो सौ चौबीस करोड़ पचहत्तर लाख रुपए की राशि स्वीकृत की गई है। प्रदेश में जारी ट्रक टैंकर ओनर्स एसोसिएशन की अनिश्चितकालीन हड़ताल आज तीसरे दिन भी जारी है। जल्द ही राज्य के परिवहन मंत्री ट्रक टैंकर ओनर्स एसोसिएशन के प्रतिनिधियों से मुलाकात करेंगे। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। विजयादशमी के दिन भारत को फ्रांस से पहला रफाल लड़ाकू विमान मिला। भारतीय वायुसेना ने आज अपना स्थापना दिवस मनाया। गाजियाबाद के हिंडन एयरबेस पर विमानों ने दिखाए करतब।
बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक विजयादशमी का पर्व प्रदेश में हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। कई स्थानों पर होगा रावण के पुतलों का दहन। और भारत की मैरीकॉम विश्व महिला मुक्केबाजी प्रतियोगिता के क्वार्टर फाइनल में पहुंची। इस बुलेटिन में इतना ही। आकाशवाणी भोपाल से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए कल सुबह सात बजकर पांच मिनट पर। नमस्कार।